बहुत पहले किसी गाँव में एक गडरिया रहता था। उसने उस गाँव के ज़मींदार से कुछ पैसा उधार लिया था। कुछ समय बाद गडरिया जंगल में भेड़ों को चराने के लिए जाता है, लेकिन वो कभी लौट कर नहीं आता। शायद उसकी मृत्यु हो गई थी। इधर उस गडरिये का जो बेटा था, वो भी काफ़ी बड़ा हो गया था। एक रात उसको स्वप्न आता है। स्वप्न में वो बताता है कि मैं तेरा पिता हूँ और इसी कारण से जंगल में जाते वक्त मेरी मृत्यु हो गई थी और मैं कभी लौट के नहीं आया। बेटा, इसके बाद मैंने उस गाँव के ज़मींदार के यहाँ जन्म लिया, बैल बन कर के जन्म लिया और अब मैं वहीं खेत जोत रहा हूँ। पूरी ज़िंदगी खेत जोतने के बाद भी मैं उसका कर्ज नहीं तार पाया। अब मैं बहुत बूढ़ा हो गया हूँ, इसलिए बेटा अब तुम्हारा ये फ़र्ज़ बनता है कि तुम अपने पिता का कर्ज जो है चुका दो। तो इधर उसका बेटा सुबह सारी बात करने के बाद जब उसे कंफर्म हो जाता है तो वो उस गाँव के ज़मींदार के यहाँ जाता है और उससे जो है उस बैल को लेने के लिए बोलता है। तो वो बैल को देखता है, पहचान जाता है ये उसी का बाप है और ज़मींदार भी सोचता है कि उसको फ़ायदा हो रहा है, बैल बूढ़ा है, ख़रीद लेता हूँ, बेच देता हूँ इसको, तो वो बेच देता है। जैसे ही ये बैल तीन खेत नीचे तक चलता है, ये धड़ाम से ज़मीन पर गिर जाता है, कमज़ोर था और उसकी वहीं मृत्यु हो जाती है। अब बैल को मरा देख करके जो है उसका लड़का रोने लग जाता है। इधर ज़मींदार सोचता है कि इसने इसको पैसे का नुकसान हो गया तब रो रहा है, तो वो पैसे लौटाने लगता है। पैसे लौटाने लगता है तो गडरिये का बेटा बोलता है, मैं ये पैसे नहीं लूँगा क्योंकि मेरे बाप ने मुझे स्वप्न में बताया था वह तुम्हारे वहाँ बैल बना है। जब मैंने उसको देखा, सेम रंग था, वैसा ही था, तभी मैंने आपसे जो है इसको ख़रीद लिया क्योंकि मुझे मेरे बाप का कर्ज चुकाना था, मैं उनका बेटा हूँ। तो दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी? कर्ज चुकाने के लिए भी लोगों को दूसरे जन्म लेने पड़ सकते। तो दोस्तों, किसी का बैल बनना अच्छा है या उससे लिए हुए पैसों को चुका देना? कमेंट बॉक्स में बताइएगा कहानी कैसी लगी। धन्यवाद।